नमस्कार, सत श्री अकाल, आदाब, हेलो, हाय, केम छो, क्या हाल चाल गाइस, कैसे हो आप सभी लोग। मेरा नाम है शिवम गुप्ता और आप देख रहे हो Engineers Adda। यहाँ पर मैं आ चुका हूँ आप लोगों के लिए एक बहुत ही अच्छा सा सेशन लेकर के। इसको ध्यान से जरूर देखिएगा, एंड तक देखिएगा, सो that आप लोगों की जितनी भी प्रॉब्लम्स और जितने भी आपके क्वेश्चंस हैं वो सारी चीज़ें आप लोगों की आ, बिल्कुल मैं अच्छे से क्लियर कर सकूँ, राइट। तो गाइज आप सभी लोगों को आज जो आज मैं सिखाने वाला हूँ वो सिखाने वाला हूँ आज मैं आप लोगों को बेस्ट नोट्स के बारे में, ठीक है, कि SSC JE अगर आप लोगों को आ, निकालना है तो उसके लिए आप लोगों के पास बेस्ट नोट्स होनी चाहिए। देखो नोट्स हर कोई बनाता है, जितने भी लोग तैयारी करते हैं हर किसी का एक ये होता है कि भाई मेरी नोट्स में सारे के सारे इंपॉर्टेंट टॉपिक्स हों, सारे के सारे इंपॉर्टेंट फॉर्मूलाज हों, सारी चीज़ें ऐसी हों जिससे आप लोगों का सिलेक्शन बिल्कुल डन हो सके, इसलिए आप लोग वैसी नोट्स बनाते हैं। हर कोई वैसी नोट्स बनाएगा, इवन मैं भी होऊंगा तो मैं भी वैसी ही नोट्स बनाऊंगा। लेकिन जब हम प्रिपरेशन कर रहे होते हैं तो हमें सारी चीज़ें इंपॉर्टेंट लग रही होती हैं। जब हम प्रिपरेशन कर रहे होते हैं तो हमें छोटी से छोटी चीज़ भी लगती है कि हमारी नोट्स में होनी चाहिए। जब हम प्रिपरेशन कर रहे होते हैं तो हमें लगता है कि यार ये भी मैं अपनी नोट्स में लिख लूँ, कहीं भूल ना जाऊँ, है ना, ऐसा होता है। अब गाइज नोट्स बनाते बनाते कब हम उस नोट्स को ग्रंथ बना देते हैं जिसके बारे में हमें पता ही नहीं चलता। और जब हमारा एग्जाम पास में आता है तो इतनी मोटी और इतने सारे सब्जेक्ट्स की नोट्स होती हैं कि उसको पढ़ते टाइम या तो हम बोर होने लग जाते हैं या फिर हम थोड़ा सा डरने लग जाते हैं कि इतना सारा सिलेबस है, कैसे कंप्लीट होगा, इतनी सारी नोट्स हैं, कैसे मैं सारी चीज़ें दिमाग में रख पाऊंगा। इन सारी चीज़ों का सॉल्यूशन गाइस देने के लिए सबसे पहले मैं अपनी हैंड रिटन नोट्स लेकर के आया हूँ। जिस तरीके से मैं बनाता था, क्या होता है हम कई बार रजिस्टर खरीद लेते हैं और रजिस्टर खरीदने के बाद हम लोग क्या करते हैं उसमें लिखना शुरू कर देते हैं। अब हमें बीच में कोई एक पेज ऐड करना है तो हम कर नहीं सकते। तो देखो ये देखो, ये मैंने क्या किया, ये मैंने नोट्स बनाई है, इसमें मेटल वेल्डिंग पूरी की पूरी है इसमें, है ना। अब मेटल वेल्डिंग के लिए मैंने सिर्फ इतने पेजेस लिए और इसमें मैंने क्या किया, आ, लिखना शुरू कर दिया। तीन महीने के बाद मुझे लगा कि इसमें मुझे कुछ क्वेश्चंस ऐड करने हैं, तो मैंने एक पेपर में क्वेश्चंस लिखे और उसको ऐड कर दिया। फिर उसके बाद मुझे लगा कि इसमें मुझे थ्योरी और ऐड करनी है, तो मैंने कुछ दिनों के बाद कुछ पेपर लिए और ऐड कर दिया और उसको इस तरीके से ऐसे पेपर से धागे से बांध करके रख लिया। अब ये जो मेरी नोट्स हैं, मैं जब चाहूँ मैं तब रिवाइज कर सकता हूँ। और इन नोट्स को बनाने के लिए मैंने सारी डिफरेंट डिफरेंट कलर्स का यूज़ करा और अच्छे तरीके से मैंने कोई थ्योरी नहीं लिखी। मैंने जैसे चार्ट्स बना लिए, यहाँ पर यहाँ पर थोड़ा सा एक लाइन में पूरा बड़ी सी एक डेफिनेशन को एक्सप्लेन कर दिया। इस तरीके से मैंने नोट्स बनाई, मैंने डायग्राम्स भी बनाए। देखिए मैं आप लोगों को डायग्राम्स वगैरह भी दिखाता हूँ सो that आप लोगों को समझ में आए कि किस तरीके से चीज़ें मैंने बनाई, ठीक है। मैंने प्रॉपर डायग्राम्स भी बनाए, मैंने सारी चीज़ें करी और इसमें ना गाइज मुझे बहुत ज़्यादा टाइम भी लगा, बहुत ज़्यादा टाइम लगा। इवन अगर आप लोगों के पास एक साल का टाइम है, मतलब आप टारगेट कर रहे हो कि मेरे पास नेक्स्ट वन ईयर का टाइम है, या फिर आप टारगेट कर रहे हो कि मेरे पास आ, आठ महीने का टाइम है या डेढ़ साल का टाइम है, तब तो मैं कहूँगा कि आप लोगों को नोट्स बनानी चाहिए, राइट। लेकिन गाइज क्या हो ऐसा अगर मैं आप लोगों को बेस्ट नोट्स प्रोवाइड ही करा दूं, है ना, और वो भी हैंड रिटन फॉर्मेट में करा दूं, और वो भी ऐसी ऐसी चीज़ें उसमें डाल दूं जो आप लोगों के एग्जाम में आने वाली हों। देखो मैं ये नहीं कहूँगा कि मैं ग्रंथ दूंगा, लेकिन हाँ मैं आप लोगों को ये ज़रूर बोल दूंगा कि जितनी भी चीज़ें मैंने अपनी नोट्स में डाली, अगर आपने वो सारी चीज़ें पढ़ ली तो आपके एग्जाम में आने वाला ऐसा कोई सवाल नहीं होगा जो आप लोगों से ना बने, वो ज़रूर बनेगा और बहुत ही बढ़िया तरीके से आप उसे अटैम्प्ट करके आएंगे अगर आपने वो नोट्स पढ़ी हैं। अब उस नोट्स के लिए ये था कि वो नोट्स हर किसी स्टूडेंट को अवेलेबल कैसे कराई जाए। नोट्स मैंने बनाई, लगभग डेढ़ साल का टाइम लगा क्योंकि उसमें मुझे एक एक चीज़ ऐड करनी थी, सारे डायग्राम से लेकर के एक एक कॉन्सेप्ट को लिखना था, फिर कॉन्सेप्ट में कौन सा कॉन्सेप्ट सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है वो लिखना था, फिर उसके बाद उसमें मैं और क्या क्या चीज़ें ऐड करूँ वो सारी चीज़ें करनी थी। अलॉन्ग विद that मुझे क्वेश्चंस के भी आप लोगों के सोल्यूशन देने थे, ऐसे क्वेश्चंस की भाई दस हज़ार क्वेश्चन लगाओ तो मेरे तीस नंबर आ रहे हैं, मतलब दस हज़ार क्वेश्चन मैंने लगाए तो उसमें से तीस से चालीस क्वेश्चन मेरे फंस गए एग्जाम में, या फिर मैं उन्हीं दस हज़ार क्वेश्चन में से टॉप मोस्ट वन थाउजेंड क्वेश्चन निकालूं और वो जो वन थाउजेंड क्वेश्चन है उनकी मैं प्रैक्टिस करूं और उन्हीं वन थाउजेंड क्वेश्चन में से तीस से चालीस क्वेश्चन आ जाए तो, तो नौ हज़ार जो क्वेश्चन है वो मुझे लगाने की जरूरत नहीं पड़ेगी, क्योंकि नौ हज़ार जो क्वेश्चन होंगे वो कहीं ना कहीं इतने रिलेवेंट नहीं होंगे जो एग्जाम में आने वाले होंगे, बट हमने प्रैक्टिस करी, नंबर ऑफ क्वेश्चंस बढ़ा दिए। तो गाइज इन सभी सॉल्यूशन को आ, मतलब इन सभी प्रॉब्लम्स को सॉल्व करने के लिए मैंने एक बेस्ट नोट बनाने की एक कोशिश करी और बेस्ट नोट्स में मैंने एक मास्टरपीस तैयार करा स्पेशली फॉर मैकेनिकल इंजीनियरिंग। वो है आप लोगों का a complete hand written notes of mechanical engineering. ये किताब मैंने लिखी, ये किताब हैंड रिटन नोट्स है, ऐसा नहीं कि ये ग्रंथ है बहुत बड़ी, आप देख सकते हैं इतनी पतली सी है, बहुत ज़्यादा सात सौ पचास पेजेस हैं और सात सौ पचास पेजेस को भी मैंने तीन सौ पचास पेजेस में बदला है। क्यों ऐसे बदला है? सो that आप लोगों को सारी चीज़ें मिल सकें, है ना, और एक पेज को ही दो पेजेस में लगा करके बनाया है सो that आप लोगों को बहुत ज़्यादा हैवी ना पड़े, एक हैंडबुक के तरीके से आप यूज़ कर सकें। हैंड रिटन नोट्स के फॉर्मेट में लिखा है और वो जो हैंड रिटन नोट्स हैं गाइस वो ऐसी दिखती हैं, ऐसी अगर आप लोग देख पा रहे होंगे, राइट। यहाँ पर black colour, red colour, blue colour, इन सब का इस्तेमाल करा है और इस तरीके से करते हुए मैंने हर एक चीज़ को यहाँ पर नोट करने की कोशिश करी। अब ये है एक पेज, ये है दो पेज और इन दोनों पेजेस को मैंने एक साथ कनेक्ट कर दिया। अब जो आप लोग किताब देखते हैं वो किताब आप लोगों को ऐसी दिखाई देती है, लेकिन मेरी किताब ऐसी है। अब इसमें आधे में एक पेज इधर होगा, एक पेज इधर होगा और उस किताब को बना करके उसको पब्लिश कर दिया गया है। जितने भी हमारे अड-, Adda247 के स्टूडेंट्स हैं जो तैयारी कर रहे हैं और जो SSC JE 2024 का फॉर्म भर रहे हैं और वो चाहते हैं कि इन छः महीनों में मैं बहुत ही बढ़िया तरीके से तैयारी करके आगे बढ़ सकूं, तो उसके लिए गाइस मैं आप लोगों को एक चीज़ बताता हूं जो आप लोगों को समझनी है। गाइस देखो, छः महीने में नोट्स प्रिपेयर करने जाओगे तो टाइम वेस्ट करोगे। सो आई विल नॉट से कि आपको नोट्स प्रिपेयर करके टाइम वेस्ट करना है। आप इस बुक को खरीद सकते हो और इस बुक को आप लेकर के अपनी पूरी की पूरी नोट्स बना सकते हो, सारी चीज़ें कर सकते हो। जो बुक आप लोगों को दिख रही है ये कंप्लीट हैंड रिटन मेरी बुक है जिसमें हर एक चीज़ डाली गई है। आप इसमें डायग्राम्स वगैरह भी देख सकते हैं, सारी चीज़ें देख सकते हैं कि क्या क्या चीज़ें हैं। देखो कितने सुंदर सुंदर से डायग्राम्स भी ऐड करें सो that आपको पढ़ने में मदद मिले और आप लोग इसको बहुत अच्छे से पढ़ सकें। अब इसमें कंप्लीट मैकेनिकल इंजीनियरिंग है। मैकेनिकल इंजीनियरिंग की खास बात यह है कि गाइज मैंने यहाँ पर एनालिसिस चार्ट भी दिया है कि किस सब्जेक्ट से कितने क्वेश्चंस पूछे जा रहे हैं, कौन से सब्जेक्ट से कम क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं, सो that आप इसको देख सको, समझ सको और उसी तरीके से तैयारी कर सको कि मुझे पहले ये वाला जो सबसे ज़्यादा दिख रहा है क्या है, फ्लूइड मैकेनिक्स, अच्छा ये है, फिर पावर प्लांट इंजीनियरिंग, फिर थर्मोडायनेमिक्स, आईसी इंजन, इस तरीके से मैंने सारे बना दिए। प्लस उसके बाद गाइज मैंने ये लास्ट ट्वेंटी ईयर्स का यहाँ पर पूरा का पूरा एक सिलेबस ना बोल करके एक बोलूंगा एक एनालिसिस दी है जिसमें हर सब्जेक्ट का लिखा हुआ है कि किस सब्जेक्ट से कितने क्वेश्चंस पूछे गए हैं। अलॉन्ग विद दैट आप लोग अगर देख पाएं तो यहाँ साइड में आप लोगों को सब्जेक्ट्स दिख रहे हैं, ये सारे के सारे सब्जेक्ट्स हैं। जैसे कि पहले स्टार्ट हो रहा है फ्लूइड मैकेनिक्स, फिर उसके बाद आप आएंगे हाइड्रोलिक्स में आएंगे और ये सारे के सारे नोट्स आप लोगों को अवेलेबल हो जाते हैं। अब गाइज सबसे पहली चीज़ अगर इस बुक में देखा जाए तो सबसे खास बात क्या है, इस बुक की सबसे खास बात यह है कि ये कलर्ड बुक है। कलर्ड कहने का मतलब इसमें red colour, blue colour, green colour, black colour, इन सब का इस्तेमाल किया गया है। और क्यों किया गया है, सो that आप लोग इसमें से जो रेड कलर वाला है जो सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, जैसे आप इसमें देख पा रहे हो रेड कलर है, ग्रीन कलर है, ब्लू कलर है, ब्लैक कलर है, तो जो सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है आप उसका यूज़ कर सकें, उसको सबसे पहले रिवाइज कर सकें। ग्रीन और रेड को जल्दी जल्दी पढ़ लें तो आप जल्द और भी जल्दी रिवाइज कर सकते हैं। अलॉन्ग विद दैट फिर इसमें एक चीज़ और भी है, और उसमें क्या है कि जब भी कभी आप आ, पढ़ते हैं तो आप लोग किताब में भी कुछ लिखते हैं, और गाइज अगर आप लोगों को किताब में ही कुछ लिखना है देन उसके लिए भी मैंने यहाँ पर स्पेस छोड़ी है, पॉइंट टू रिमेंबर। यहाँ पर इस तरीके से स्पेस, तो हर दो पेज तीन पेज के बाद इस तरीके से छोटी छोटी स्पेस बनाई गई हैं जहां पर आप लोग अपना खुद का डेटा लिख सकते हो। अब क्या होगा, बुक तो हैंड रिटन में सुंदर हैंड राइटिंग में लिखी हुई है, साथ में आप लोगों को पॉइंट टू रिमेंबर के लिए भी स्पेस है, सो दैट आपको किताब गंदी नहीं करनी पड़ेगी और आप बढ़िया तरीके से आप इसकी तैयारी कर सकते हैं। और गाइज अभी मैं आप लोगों को एक चीज़ और बता दूं, आज इसी बुक पे चल रही है सेल, और सेल चल रही है 22% की, कि ये जो किताब है ये बेसिकली मार्केट में मिलती है फोर नाइन्टी नाइन रुपीज़ की। अगर आप अमेजॉन पे जाते हो, फ्लिपकार्ट में जाते हो, हर जगह आपको ये बुक अवेलेबल है, लेकिन सबसे सस्ती बुक आप लोगों को मिल रही है अड्डा 24/7 पे। कोड क्या है, वाई वन डबल सिक्स एस। मैं अभी आप लोगों को दिखा देता हूँ।
यहाँ पर आप जाइएगा गाइस, आप अपना गूगल क्रोम खोलिएगा, गूगल क्रोम में लिखिएगा अड्डा 24/7। क्या लिखेंगे? अड्डा 24/7। सबसे पहली वेबसाइट खुलेगी, वेबसाइट में जाइएगा। यहाँ पर ऑल कोर्सेज जो दिख रहा है, इस ऑल कोर्सेज में आप लोगों को क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद गाइज AE JE exams में जाना है। इसमें मैकेनिकल इंजीनियरिंग की बुक है। अब आप किस एग्जाम की तैयारी कर रहे हो, SSC JE की, तो उसमें क्लिक कर देना। और सबसे नीचे जब आप जाओगे, इसमें बुक्स का सेक्शन सबसे नीचे आता है, ये बुक पड़ी हुई है और ये बुक 499 रुपीज़ की है, ठीक है। कलर्ड बुक 499 की। सोचो अभी बताता हूं इसकी खास बात। यहां पर व्यू ऑफर्स में क्लिक करना और यहां पर कोड लगाना Y16S। क्या लगाओगे? Y166S। अब Y166S लगाने के बाद आप इसको अप्लाई करना। जैसे अप्लाई करोगे ये बुक हो जाएगी 404 रुपए की। और अगर आप लोग इसको अगर आप लोग गाइज इसको एप्लीकेशन के थ्रू लेते हो तो ये 300 कुछ रुपए की पड़ती है। अब गाइज एक बात सोचो, अगर आप कलर्ड प्रिंटिंग भी निकलवाने जाते हो ना एक पेज की, तो पाँच रुपये दस रुपये लगता है और इसमें इतने सारे पेजेस हैं, तो ये किताब अगर आप नॉर्मली प्रिंट भी करवाओगे ना तो हज़ार बारह सौ रुपये लगेंगे। अब आप सोचोगे सर हज़ार बारह सौ लगने हैं तो आप तीन सौ नब्बे चार सौ रुपये में कैसे बुक दे रहे हो? क्योंकि यहाँ पर इनकी जो प्रिंटिंग होती है वो होती है बल्क में। जब हमारे यहाँ पब्लिकेशन में बुक छपती है तो दस हज़ार पीसेस, बीस हज़ार पीसेस ऐसे छपती है। जिस दिन ये बुक लॉन्च हुई थी उस दिन मुझे इतनी उम्मीद नहीं थी कि स्टूडेंट इस बुक को इतना पसंद करेंगे, तो हमने सिर्फ और सिर्फ पाँच हज़ार बुक्स छपवाई थी और पाँच हज़ार बुक्स को ख़त्म होने में पाँच दिन भी नहीं लगे थे। अमेजॉन पे ट्रेंडिंग वन पे ये किताब चली है महीनों तक और अभी भी ट्रेंडिंग टू, ट्रेंडिंग थ्री में आपको दिख जाती है। फ्लिपकार्ट में सैकड़ों लोगों ने इसके रिव्यू दिए हुए हैं और टॉप मोस्ट किताब में से ये एक सजेशन में आती है। तो मतलब अब इतना ज़्यादा अगर स्टूडेंट इसको पसंद कर रहे हैं तो कुछ तो बात होगी। अड्डा 24/7 स्टोर पे ये किताब सबसे सस्ती मिल रही है। फ्लिपकार्ट में 449 की है, अमेजोन पे 459 रुपीज़ की है, फोर नाइन्टी नाइन की है और अड्डा 24/7 पे तीन सौ पंचानवे, तीन सौ नब्बे रुपये की मिल जाती है अगर आप एप्लीकेशन के थ्रू जाते हैं। और अगर आप वेब से भी खरीदते हैं तो चार सौ चार रुपये की है और चार सौ रुपये में कलर्ड बुक मिल रही है। अलॉन्ग विद that guys, इसमें एक चीज़ और भी है जो मैंने अभी आपको नहीं बताई, जो मैं आपको बताने वाला हूँ। वो बात ये है कि इस किताब के पीछे आप लोगों को एक ई बुक भी मिल रही है और वो जो ई बुक मिल रही है वो एक सौ उनचास रुपये की है। आपको क्या करना है, ये कोड, ये जो क्यू आर कोड है इसको स्कैन करना है। स्कैन करने के बाद ये जो रेड कलर है, यहाँ पर जब आप किताब खरीदोगे तो किताब के पीछे इसमें कोड लिखा हुआ है, उस कोड को डालोगे तो ये किताब आपकी फ्री हो जाएगी, एब्सोल्युटली फ्री। इसमें वन थाउजेंड क्वेश्चन आप लोगों को मिल जाएंगे और जब आपको वन थाउजेंड क्वेश्चन मिलेंगे तो आप इसका जी भर के इस्तेमाल करो। और ये क्वेश्चन से हर किसी स्टूडेंट ने बोला है कि इससे सर क्वेश्चन बहुत सारे फंसते हैं। इवन इस किताब के लिए जब अभी SSC JE 2023 का पेपर हो तो इस किताब से कुछ भी बाहर का नहीं आया। स्टूडेंट ने बोला कि वाह सर क्या किताब लिखी है आपने कि सारे के सारे क्वेश्चंस इस किताब में इसके आंसर दिए हुए हैं, सारे क्वेश्चन जितने भी पूछे गए हैं। तो गाइज अगर ऐसा है कि इस किताब से आप लोगों को इतना फायदा हो रहा है, then you must have this book so that आपको नोट्स बनाने का झंझट ना हो। अगर नोट्स बनाने का झंझट नहीं हुआ तो सोचो कितने घंटे आप सेव कर लेंगे अपनी पढ़ाई के लिए।
और कितना बढ़िया तरीके से तैयारी कर सकते हैं। इस किताब को छः महीने में कम से कम चार बार रिवाइज मार लो और चार बार रिवाइज मारने के बाद जब तुम एग्जाम सेंटर में बैठे होगे और जब एग्जाम में क्वेश्चंस को देखोगे तो तुम्हारा दिल अलग ही खुश होगा कि भाई वाह, ऐसी तैयारी करके आया हूं मैं। तो ये था आज का आ, एक क्रक्स जो मुझे बताना था। जल्दी से जल्दी जाओ, अगर आप कोई भी किताब खरीदना चाहते हो देन बेस्ट नोट्स के लिए आई विल रिकमेंड कि मैकेनिकल इंजीनियर्स ये वाली किताब ज़रूर खरीद सकते हैं, इससे आपको बहुत फ़ायदा मिलेगा। तो गाइज ये था आज का सेशन, आई होप आपको पसंद आया होगा। अगर पसंद आया तो गुलाबी दिल के साथ सेशन को लाइक ज़रूर करिएगा। एंड आई बिलीव कि आप लोग डेली शाम को पाँच बजे मैकेनिकल इंजीनियरिंग की क्लास इसी चैनल पे ज़रूर लेने आते होंगे। अगर नहीं आते हैं तो शाम को पाँच बजे मेक श्योर कि आप लोग सेशन में आएँ और लाइव सेशन का एंजॉय करें और बहुत मस्ती के साथ सेशन होता है। You know all कि भाई जब मैं पढ़ाता हूँ तो बहुत मस्ती के साथ पढ़ाता हूँ, बहुत मज़ा आता है डे टू डे लाइफ के एग्जाम्पल के साथ, क्योंकि मुझे पढ़ाने से ज़्यादा सिखाने में मज़ा आता है। तो अच्छे अच्छे एक्सपीरियंस स्टूडेंट्स आते हैं जहाँ पर वो आंसर भी देते हैं और उनके साथ आप लोगों को सीखने का मौका मिलता है। तो ज़रूर जुड़िए शाम को पाँच बजे, इस बुक को ज़रूर ले लीजिएगा सो दैट आपको नोट्स बनाने की ज़रूरत ना पड़े। मिलते हैं फिर अपन नेक्स्ट सेशन में, तब तक के लिए बाय बाय।